जैन साथियों, आज है सात अप्रैल का दिन और आज की वीडियो में टोटल दस मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्नों पर हम चर्चा करने वाले हैं। देखिए, आज के जितने प्रश्न हैं बहुत ही सेलेक्टिव और मोस्ट इंपॉर्टेंट आपकी सभी परीक्षाओं के लिए, तो शुरू से लास्ट तक वीडियो बने रहिए। और देखिए, आज की वीडियो की जो PDF है आप इसको हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स से डाउनलोड कर सकते हैं। और देखिए, बहुत सारे बच्चे पूछ रहे हैं कि वार्षिकांक की PDF कहाँ मिलेगी, तो देखिए दो हज़ार बाईस तेईस की जो वार्षिकांक है यानी कि पूरे साल 2022 की करंट अफेयर की PDF है, इसके लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है, वहाँ पे क्लिक करके आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज के वीडियो को। देखिए, आज का हमारा पहला प्रश्न है कि भारतीय राष्ट्रीय राइफल संघ के नए अध्यक्ष कौन बने? तो देखिए, भारतीय राष्ट्रीय राइफल संघ के नए अध्यक्ष बन गए हैं कलिकेश नारायण सिंह देव। देखिए, जो भारतीय राष्ट्रीय राइफल संघ है इसके वरिष्ठ उपाध्यक्ष थे कलिकेश नारायण सिंह देव और इन्होंने अब जो है अध्यक्ष का पदभार ग्रहण कर लिया है। ठीक है, तो पहले ये वरिष्ठ उपाध्यक्ष थे लेकिन अब ये अध्यक्ष बन गए हैं। देखिए, जो भारतीय राष्ट्रीय राइफल संघ है इसकी स्थापना उन्नीस सौ इक्यावन में की गई थी और याद रखिएगा कि वर्तमान में जो भारतीय राष्ट्रीय राइफल संघ है इसके अध्यक्ष बन गए हैं कलकेश नारायण सिंह देव। अगला कि फोर्ब्स के द्वारा जारी अरबपतियों की सालाना लिस्ट में पहले स्थान पर कौन है? तो देखिए, फोर्ब्स ने जो अरबपतियों की सालाना लिस्ट जारी की है इसमें नंबर वन बन गए हैं बर्नार्ड अर्नो एंड फैमिली। ठीक है, तो बर्नार्ड आर्नो एंड फैमिली जो है ये दुनिया की सबसे अमीर फैमिली बन गई है। देखिए, इससे पहले जो टेस्ला और ट्विटर के मालिक थे एलन मस्क, ये दुनिया के सबसे अमीर व्यक्ति बने थे कुछ दिनों के लिए, लेकिन अब ये इस लिस्ट में फिसल कर दूसरे पायदान पर आ गए हैं और बर्नार्ड आर्नो एंड फैमिली जो है ये अब दुनिया में सबसे अमीर हो गए हैं। देखिए, एलन मस्क की संपत्ति पिछले साल की तुलना में उनतालीस बिलियन डॉलर जो है ये कम हो गई है। और एक खास बात और है, जो भारत के मुकेश अंबानी हैं ये दुनिया के सबसे अमीर व्यक्तियों की सूची में नौवें स्थान पर आ गए हैं। ठीक है, यानी कि टॉप टेन में एक भारतीय है दुनिया के सबसे अमीर व्यक्तियों की सूची में। और देखिए, अगला प्रश्न है कि किस देश को पुरुषों के अंडर सेवनटीन फीफा विश्व कप की मेजबानी से हटा दिया गया है? तो देखिए, जो आपका पेरू है, पेरू देश को जो है पुरुषों के अंडर सेवनटीन फीफा विश्व कप की मेजबानी से हटा दिया गया है। पूरा मामला क्या है? देखिए, जो फीफा है इसने पुरुषों को, पुरुषों के पेरू को जो है पुरुषों के अंडर सेवनटीन विश्व कप की मेजबानी से हटा दिया है। इसके पीछे तैयारियों का हवाला दिया है। मान लीजिए अगर किसी भी देश को जिम्मेदारी मिलती है कि तुम विश्व कप की मतलब मेज़बानी करोगे या फिर आयोजन करोगे, अगर वो तैयारी नहीं कर पा रहा तो उसको भाई मेज़बानी से हटाना पड़ेगा ही। तो फीफा ने भी वही किया है, पेरू को जो है पुरुषों के अंडर सेवनटीन फीफा विश्व कप की मेज़बानी से हटा दिया है। और आपको एक खास जानकारी ये याद रखनी पड़ेगी कि फीफा अंडर सेवनटीन विश्व कप 2023 टूर्नामेंट जो है ये 10 नवंबर से 2 दिसंबर के बीच में आयोजित किया जाना है और उसमें 24 टीमें भाग लेंगी। ठीक है, तो देखिए जो आपका फीफा विश्व कप 2023 था अंडर 17 वाला, इसका मेज़बान पहले पेरू था लेकिन अब ये नहीं रहेगा। अब देखते हैं कि पुरुषों के अंडर 17 फीफा विश्व कप 2023 को मेज़बान करने के लिए किस देश को चुना जाता है, ठीक है। इसको नोट कर लीजिएगा कि पेरू फिलहाल जो है मेज़बानी नहीं करेगा। चौथा प्रश्न कि हाल ही में मेरिलबोन क्रिकेट क्लब ने कितने भारतीय क्रिकेटरों को आजीवन सदस्यता प्रदान की? तो देखिए हाल ही में टोटल पाँच भारतीय क्रिकेटरों को जो है मेरिलबोन क्रिकेट क्लब का आजीवन मेंबर बनाया गया है। और ये पाँच खिलाड़ी कौन है, पांचों का नाम आपको रटना पड़ेगा, क्योंकि जब भी मेरिलबोन क्रिकेट क्लब का किसी को मेंबर बनाया जाता है तो वो एग्जाम में हंड्रेड परसेंट पूछता है। तो आइए सारी जानकारी मैं आपको दे दूँ। देखिए हाल ही में जो आपका मेरिलबोन क्रिकेट क्लब है, इसने पाँच भारतीय क्रिकेटरों को मानद आजीवन सदस्यता प्रदान की है। इसमें भारत के पूर्व कप्तान महेंद्र सिंह धोनी का नाम शामिल है, झूलन गोस्वामी का नाम शामिल है, मिताली राज और युवराज सिंह का नाम शामिल है, ठीक है। तो महेंद्र सिंह धोनी, झूलन गोस्वामी, मिताली राज और युवराज सिंह जो है इस लिस्ट में शामिल हो गए हैं। इनके अतिरिक्त अन्य देशों के बारह क्रिकेटरों को भी एमसीसी का आजीवन मेंबर बनाया गया है। देखिए एमसीसी यानी कि मेरिलबोन क्रिकेट क्लब जो आपका है, ये लंदन में स्थित दुनिया के सबसे प्रतिष्ठित क्रिकेट क्लबों में से एक है और इसकी स्थापना सत्रह सौ सतासी में की गई थी। देखिए इसमें एक नाम छूट गया है, वो नाम है सुरेश रैना का, ठीक है। तो सुरेश रैना को भी जो है बनाया गया है, क्योंकि मैंने आपको पांच लोगों के नाम बताए हैं। तो तीन पुरुष खिलाड़ी हैं, पुरुष खिलाड़ियों में आपके हैं एम एस धोनी और सुरेश रैना और युवराज सिंह। इन तीनों को जो है मेरिलबोन क्रिकेट क्लब का आजीवन सदस्य बनाया गया है। और महिलाओं में झूलन गोस्वामी और मिताली राज को मेरिलबोन क्रिकेट क्लब का जो है आजीवन सदस्यता जो है दिया गया है, इसको नोट कर लीजिएगा। और पांचवा है कि जगन्नाथ महतो का निधन हो गया हाल ही में, ये किस राज्य के शिक्षा मंत्री थे? तो देखिए जो आपके जगन्नाथ महतो हैं ये झारखंड के शिक्षा मंत्री थे। देखिए झारखंड के जो शिक्षा मंत्री और झारखंड मुक्ति मोर्चा के वरिष्ठ नेता हैं जगन्नाथ महतो, इनका जो है चेन्नई में अभी हाल ही में एक हॉस्पिटल में निधन हो गया। देखिए झारखंड के राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन, याद रखिएगा। देखिए यहाँ पे मैंने बस जानकारी के लिए दिया है, आ, मैं ऐसा सेंटेंस बना रहा हूँ कि आपको जो है दो नाम याद हो जाएं। पहला ये कि झारखंड की जो राज्यपाल इनका क्या नाम है, सीपी राधाकृष्णन, और झारखंड के मुख्यमंत्री कौन है, हेमंत सोरेन, ठीक है। तो इन दोनों ने जो है जगन्नाथ महतो जो कि झारखंड के एजुकेशन मिनिस्टर यानी शिक्षा मंत्री थे, तो इनके निधन पर शोक व्यक्त किया है। देखिए जो जगन्नाथ महतो हैं इनका जन्म हुआ था एक जनवरी उन्नीस सौ सड़सठ को। और छठवां किस देश को संयुक्त राष्ट्र के सर्वोच्च सांख्यिकी आयोग का सदस्य चुना गया? तो देखिए जो आपका अपना भारत देश है इसको संयुक्त राष्ट्र के सर्वोच्च सांख्यिकी आयोग का सदस्य चुना गया है। भारत के लिए बहुत गौरव की बात है। देखिए भारत को संयुक्त राष्ट्र के सर्वोच्च सांख्यिकी आयोग का मेंबर चुना गया है और इस आयोग में भारत का कार्यकाल चार सालों का होगा। देखिए भारत का जो कार्यकाल है संयुक्त राष्ट्र के सर्वोच्च सांख्यिकी आयोग के सदस्य के रूप में, ये 1 जनवरी 2024 से शुरू होकर चार वर्षों तक चलेगा। और भारत के विदेश मंत्री एस जयशंकर ने बताया है कि भारत ने सांख्यिकी विविधता जनसांख्यिकी में अपनी विशेषता के आधार पर ये सीट हासिल की है। और आपको बता दें कि संयुक्त राष्ट्र सांख्यिकी आयोग जो है इसकी स्थापना उन्नीस सौ सैंतालीस में की गई थी और ये वैश्विक सांख्यिकी प्रणाली का सर्वोच्च निकाय है। सातवां प्रश्न की हाल ही में किस भारतीय अमेरिकी ने विदेश विभाग में प्रबंधन और संसाधन मामलों के उप सचिव का कार्यभार संभाला है? तो देखिए व्यक्ति आपके हैं रिचर्ड वर्मा। रिचर्ड वर्मा के बारे में आपको बता भी चुका हूँ कुछ दिन पहले, तीन चार दिन पहले मैंने आपको बताया था। एक बार फिर से थोड़ी सी जानकारी को हम लोग अपडेट करते हैं, कुछ दो लाइन और ऐड करना है मुझे, ठीक है। देखिए भारत में अमेरिका के पूर्व राजदूत रह चुके हैं रिचर्ड वर्मा। इन्होंने अमेरिकी विदेश विभाग में प्रबंधन और संसाधन मामलों के उप सचिव का पद संभाल लिया है। देखिए जो आपके रिचर्ड वर्मा है ये विदेश विभाग में सर्वोच्च रैंकिंग हासिल करने वाले भारतीय अमेरिकी व्यक्ति बन गए हैं। और रिचर्ड वर्मा ने 16 जनवरी 2015 से 20 जनवरी 2017 तक, याद रखिएगा, इन्होंने भारत में अमेरिका के राजदूत के रूप में काम किया था। और इसके बाद ये मास्टर कार्ड में मुख्य कानूनी अधिकारी और वैश्विक सार्वजनिक नीति के प्रमुख बन गए थे। तो ये सारी चीज़ें नोट कर लीजिए। और अगला प्रश्न है जीआई रजिस्ट्री यानी कि जियोग्राफिकल इंडिकेशन रजिस्ट्री के दौरान साझा की गई डेटा के अनुसार फाइनेंशियल ईयर 2023 में किस राज्य ने सर्वाधिक भौगोलिक संकेतक टैग हासिल किए हैं? तो देखिए वित्तीय वर्ष 2023 में सबसे अधिक जीआई टैग मिला है केरल राज्य को। देखिए जीआई रजिस्ट्री के दौरान साझा किए गए डेटा के अनुसार फाइनेंशियल ईयर 2023 में केरल ने भारत के सभी राज्यों में उत्पादों के लिए सर्वाधिक भौगोलिक संकेतक टैग हासिल किया। देखिए कई केरल के उत्पादों जिसमें अटप्पाडी, आटू कोम्बू, आवारा बीन्स और अट्टापाडी थोरा यानी कि रेड ग्राम और तिल और देखिए ये सब मलयाली भाषा में नाम है, ठीक है। तो ओन टू टुकरा एलू यानी कि तिल और हिंदी वाला पढ़ते तो लहसुन और स्नैप मेलन, इन सभी प्रोडक्टों ने जो है जीआई टैग प्राप्त किया था वित्तीय वर्ष 2023 में, ठीक है। तो इसको याद कर लीजिएगा। अगला कि हाल ही में किस भारतीय अमेरिकी चिकित्सक को अमेरिकन यूरोलॉजिकल एसोसिएशन के द्वारा प्रदान किए गए young urologist of the year award से सम्मानित किया गया है? तो देखिए इनका नाम है डॉक्टर नित्या अब्राहम। नाम जरूर याद रखिएगा, एक नंबर ये आपको दिला देगा। याद रखिएगा भारतीय अमेरिकी चिकित्सक डॉक्टर नित्या अब्राहम को अमेरिकन यूरोलॉजिकल एसोसिएशन के द्वारा young urologist of the year award से सम्मानित किया गया है। और देखिए इनके साथ साथ कई और लोगों को भी ये सम्मान मिला है। आपको बता दें कि दूसरे सम्मानित व्यक्तियों में Rena Malik, Jesse D Simon, Sara Vij MD और जे एन एर्नेस्ट शामिल हैं। और इसमें इस सूची में केरी जचरी क्लासेन और याहिर संतियागो लास्त्रा भी शामिल हैं, ठीक है। तो स्पेशली देखिए एग्जाम में भारतीय का नाम ही पूछेगा क्योंकि दुनिया का ठेका हमने नहीं ले रखा है और एग्जामिनर ये सोच समझ के पेपर बनाता है कि बच्चों को ज़्यादा परेशान ना किया जाए, ठीक है। अगर बात करें डॉक्टर नित्या अब्राहम की तो doctor Abraham Albert Einstein College of Medicine के एक एसोसिएट प्रोफेसर और मोंटेफियोर यूरोलॉजी रेजिडेंसी प्रोग्राम के कार्यकारी निदेशक है, ठीक है। याद रखिएगा भारतीय अमेरिकी चिकित्सक डॉक्टर नित्या अब्राहम को अमेरिकन यूरोलॉजिकल एसोसिएशन के द्वारा प्रदान किए गए young urologist of the year award से सम्मानित किया गया है। और और दसवां प्रश्न की हाल ही में किसे पोलैंड के सबसे उच्च सम्मान सफ़ेद ईगल आर्डर से सम्मानित किया गया? तो देखिए सफ़ेद ईगल आर्डर सम्मान वोलोडिमिर जेलेंस्की को दिया गया है। देखिए व्हाइट ईगल आर्डर पोलैंड का सबसे प्रतिष्ठित अवार्ड है और रिपब्लिक ऑफ पोलैंड के प्रेसिडेंट ऑफिस ने बताया है कि जेलेंस्की को ये सम्मान पोलैंड और यूक्रेन के बीच संबंधों को मजबूत करने, सुरक्षा को बढ़ावा देने और मानवाधिकारों की रक्षा के लिए अपने योगदान देने के लिए दिया गया है। तो वोलोडिमिर जेलेंस्की जो कि याद रखिएगा कहाँ के राष्ट्रपति हैं, ये जो है यूक्रेन के राष्ट्रपति हैं। इनको अभी हाल ही में पोलैंड का सबसे उच्च सम्मान सफ़ेद ईगल आर्डर सम्मान दिया गया है। और आज मैं क्वेश्चन अपडेट नहीं पूछूंगा क्योंकि मैंने थोड़ा सा लेट से आज वीडियो बनाया है और थोड़ा सा <laughs> रात में भी लेट हो गया था सोने में कुछ काम से। तो आज का वीडियो यहीं समाप्त होता है। कल फिर हम अपना कंटिन्यू करेंगे क्वेश्चन अपडेट, ठीक है। तो अधिक से अधिक वीडियो को लाइक करिए और इसको शेयर कर डालिए, ठीक है। Thank you.